तो आज आपके लिए लेके आया हूँ Samsung A33 5G। इस वीडियो में मैं इस मोबाइल के काफ़ी कमाल के Hidden Features बताने वाला हूँ। अगर आपके पास में ये स्मार्टफोन है या इसको खरीदने वाले हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ध्यान से देखना, काफ़ी यूजफुल हो जाएगी। तो पहले इस स्मार्टफोन के बारे में बता देता हूँ। इसके अंदर आपको 6.4 इंच की 90 हर्ट्ज के साथ में एमोलेड स्क्रीन, एक जूनियस 1285 नैनोमीटर के चिपसेट के साथ में प्रोसेसर और 48 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। तो गाइज करते हैं फटाफट से स्टार्ट। कॉलिंग के मजेदार फीचर्स बताने वाला हूं। सबसे पहले आना है डायलर में, फिर थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पर सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर देखने को मिलता है कॉल बैकग्राउंड। इसके ऊपर जाने के बाद में कुछ कमाल के ट्रिक्स बताने वाला हूँ। यहाँ पर जब भी कॉल आता है तो ऐसा बैकग्राउंड देखने को मिलेगा आपको, लेकिन इसमें काफ़ी तगड़े कस्टमाइजेशन कर सकते हो। जैसे कि एक ये वाला, जब भी कॉल आएगा तो बैकग्राउंड में ऐसे इफेक्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर आप ये डांसिंग वाला भी लगा सकते हो जो काफ़ी तगड़ा लगेगा भाई साहब। और अब बात करते हैं इसके कमाल फीचर्स। आपको प्लस के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर अपन गैलरी से उठाकर अपनी वीडियो भी सेट कर सकते हैं जब भी किसी का कॉल आता है। तो जैसे कि ये वाली वीडियो मैंने शूट किया है तो आप देख सकते हो। नीचे देखने को मिलता है use video sound as ringtone effect. जैसे ही आप वीडियो के अंदर जो भी इफेक्ट है वो साउंड का वो अपन इस वीडियो में रिंगटोन के साथ में भी डाल सकते हैं। फिर आपको simply set as call background के ऊपर क्लिक कर देना है। अब मुझे जब भी किसी का कॉल आएगा तो ये वाली वीडियो बैकग्राउंड में चलेगी, कितनी कमाल की लगेगी। बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको और भी तगड़े फीचर्स बताने वाला हूँ। उससे पहले दोस्तों चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा। रिकॉर्ड कॉल से इस स्मार्टफोन में ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड ऑन कर सकते हैं। जैसे कि सिंपली इसको आपको ग्रीन कर देना है, यानी कि इसको ऑन कर देना है। अब आप जो भी कॉल आएगा उसमें ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगी। यहाँ पर ऊपर देखने को मिलता है शो नोटिफिकेशन आफ्टर रिकॉर्डिंग, यानी कि जब कॉल रिकॉर्डिंग हो जाएगी तो ऊपर नोटिफिकेशन आ जाएगा कि इस नंबर पर कॉल रिकॉर्डिंग हुई है। फिर हमने जो कॉल जो कुछ भी रिकॉर्डिंग किया है वो यहाँ पर आपको रिकॉर्ड कॉल्स के अंदर जाने के बाद में यहाँ पर ऑडियो फाइल्स में मिल जाएगा। गाइस जैसे कि हम फैमिली मेंबर के पास में बैठे हैं और यहाँ पर ये वाला आइकॉन आ जाता है। जब अपने इस स्मार्टफोन में डेटा वगैरह यूज़ हो रहा होता है तो यहाँ पर गलत न्यूड फोटोज़ वगैरह या गलत न्यूज़ वगैरह आ जाती है, तो किसी के सामने ये वाला पेज ओपन हो जाता है तो काफ़ी बेकार लगता है। इसको सिंपली आप बंद कर सकते हो। इस तरीके से पिंच करना है और सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद में यहाँ पर देखने को मिलता है add media page to home screen, इसको सिंपली डिसेबल कर देना है और आपको बैक आने के बाद में ये वाला पेज यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। इसके अंदर आपको एमोलेड स्क्रीन मिलती है। इस डिस्प्ले का मज़ा और कैसे लिया जाए तो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे हमने डायलर ओपन किया, यहाँ पर हम इस तरीके से रोटेट करते हैं तो ये वाली तो रोटेट हो जाता है सिंपली, क्योंकि इसको मैंने यहाँ से रोटेट किया हुआ है। लेकिन अगर क्या आप स्क्रीन को भी रोटेट करके एक मज़ेदार तरीके से चलाना चाहते हो फुल व्यू डिस्प्ले में तो बिल्कुल कर सकते हो, क्योंकि आपने Tech Sazid को SUBSCRIBE किया है। यहाँ पर आपको इस तरीके से पिंच करना है, होम सेटिंग पे जाना है और यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करने के बाद में मिलता है रोटेट टू लैंडस्केप मोड, इसको ऑन कर देना है और बैक आ जाना है। बैक आने के बाद में देख सकते हो गाइज इस तरीके से आप मोबाइल को यूज कर पाओगे पूरे फुल व्यू के अंदर। जैसे कि गाइज मैं यहाँ पर लॉक बटन को डबल टैप करता हूँ और मेरे स्मार्टफोन में कॉलिंग के अंदर ये डायलर ओपन हो चुका है। तो आप भी यहाँ पर कोई दूसरा ऐप्स भी यूज कर सकते हो, जैसे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, कुछ भी। डबल टैप करते ही आपके स्मार्टफोन में जो भी ऐप आप चुनोगे वो ओपन हो जाएगा। इसके लिए आपको सिंपली जाना है सेटिंग में, डिस्प्ले के ऊपर, फिर यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और साइड की के ऊपर प्रेस करना है। फिर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ओपन ऐप, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर सेटिंग के ऊपर दबाने के बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे ऐप्स, जो भी आप यहाँ पर कस्टमाइज करके चुनोगे। फिर आपको होम स्क्रीन पे आ जाना है। अब आप डबल टैप करोगे तो वो जो ऐप आपने सेट किया है वो ओपन हो जाएगा। गाइज अगर आप कोई भी ऐप को हाइड करना चाहते हो तो सिंपली आपको इस तरीके से प्रेस करना है और यहाँ पर सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। नीचे आने के बाद में मिलता है hide apps on home screen and app screen, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ से कोई भी ऐप को हाइड कर सकते हो, सिंपली इस तरीके से आपको क्लिक करना है। अब ये तीनों ऐप हाइड हो चुके हैं। अगर आप इनको वापस अनहाइड करना चाहते हो तो माइनस के ऊपर क्लिक कर देना है। गाइज अगर आप भी इन बैक बटन को हटाना चाहते हो तो सिंपली आपको जाना है सेटिंग में, या फिर बैक बटन को इस साइड में राइट में करना है तो सिंपली जाना है सेटिंग में और डिस्प्ले के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नीचे आने पर देखने को मिलता है नेविगेशन बार, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक करोगे तो बैक बटन इधर राइट में आ जाएगा और स्वाइप गेस्चर के ऊपर क्लिक करते हो तो बटन बिल्कुल हट जाएंगे यहाँ से। अब इस तरीके से स्लाइड कर कर बैक आ सकते हो, इस तरीके से स्लाइड कर कर बैक आ सकते हो और होम स्क्रीन पे जाना है तो नीचे से स्वाइप डाउन करना है। कैमरा तो बड़ा ही कमाल का है। मैंने ये वाली फ़ोटो तो क्लिक कर ली, लेकिन बाद में पता चला मुझे इस टावर की फ़ोटो भी नहीं लेनी थी, ये इसमें काफ़ी ज़्यादा है, मुझे हटाना था। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, आपको यहाँ पर पेंसिल के ऊपर क्लिक करना है और फिर आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर मिलता है ऑब्जेक्ट इरेज। अब भाई आप इसको हटाना चाहते हो तो इसके ऊपर सिंपली इस तरीके से ड्रॉ कर देना है। ड्रॉ करने के बाद में इरेज के ऊपर क्लिक कर देना है और ये गायब। इसके अलावा एक और मज़ेदार फीचर्स, जैसे मैंने ये वाली फ़ोटो क्लिक की और यहाँ पर नीचे के बाद में आपको यहाँ पर मिलता है टेक्स्ट यानी कि टी, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आप फोटो के अंदर जो कुछ भी लिखा हुआ होगा उसको आप सिंपली टेक्स्ट को कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो। मोर के अंदर काफ़ी कमाल के फीचर्स मिलते हैं, लेकिन एक ऊपर मिलता है यहाँ पर आपको ए आर जोन, जिसमें आप अपनी खुद की इमोजी भी बना सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको मोबाइल में डेटा वगैरह नेट यूज करना होगा। इस मोबाइल की डिस्प्ले तो बड़ी ही कमाल की है, 90 हर्ट्ज के ऊपर वर्क करती है। सिंपली अगर आपके स्मार्टफोन की डिस्प्ले 60 हर्ट्ज के ऊपर है तो सिंपली उसको 90 हर्ट्ज पे करने के लिए डिस्प्ले में जाना है और यहाँ पर स्मूथनेस देखने को मिलेगी, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर स्टैंड स्टैंडर्ड के ऊपर है तो आपको सिंपली हाई के ऊपर करना है। अब आप दोनों के अंदर देख सकते हो कितना फर्क है हाई में और स्टैंडर्ड में। लेकिन अगर आपका नॉर्मल यूजेस है तो आप सिंपली स्टैंडर्ड कर दीजिएगा, क्योंकि हाई में बैटरी ड्रेन ज़्यादा होती है। बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको सिंपली डार्क मोड मिलेगा। ये डार्क मोड इसका काफ़ी यूनिक है, पूरी डिस्प्ले को ब्लैक कर देता है। अगर ज़्यादा यूज़ करते हो तो डार्क मोड को यूज़ करके कीजिएगा डिस्प्ले के, इससे क्या होगा, आंखों पर रोशनी कम पड़ेगी और आपकी आंखें खराब होने के चांसेस कम रहेंगे।
नीचे आने के बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा गाइस, यहाँ पर मिलता है एज पैनल्स। इसको ऑन करने के बाद में मैं बता देता हूँ ये क्या काम आने वाला है। गाइस जब आप एज से स्लाइड करोगे तो यहाँ पर आप अपने मनपसंदीदा ऐप्स यूज कर सकते हो जो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे। जैसे मैं यहाँ पर क्रोम को हटाकर दूसरे ऐप्स को भी यूज कर सकता हूँ। जैसे सिंपली मैं यहाँ पर गैलरी को सेट कर देता हूँ, तो आप यहाँ पर कुछ दूसरा ऐप्स यूज कर रहे हो तो सिंपली इस तरीके से एज से सीधा जा सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूँ, सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद में यहाँ पर आपको नीचे इसके ऊपर क्लिक करना है। अब गाइस जब भी आपको किसी का नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर आप डिस्प्ले की फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हो और इसके अलावा यहाँ पर आप रियर में फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हो। जब भी किसी का नोटिफिकेशन आएगा तो आपके मोबाइल की फ्लैश लाइट ऑन होगी और काफ़ी कमाल की लगेगी। अब बैक आने के बाद में मैं कमाल का फीचर्स बताता हूँ। जैसे कि गाइस कभी कभार क्या होता है कि हम यहाँ पर बहुत सारे नोटिफिकेशन वगैरह देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर सिंपली मैं आपको बता देता हूँ एडवांस सेटिंग में आना है और यहाँ पर देखने को मिलती है नोटिफिकेशन हिस्ट्री। तो पहले मैं इसको ऑन कर देता हूँ। अब मैं आप, आपको बताता हूँ नीचे जैसे मैंने स्क्रॉल डाउन किया है यहाँ पर बहुत सारे नोटिफिकेशन है, तो इनके बीच में कभी काम का नोटिफिकेशन होता है और अपन क्लियर कर देते हैं, तो अपन को जानना होता है कि एक दो दिन बाद में कि किसका नोटिफिकेशन आया था। तो सेम आपको यहीं पर आना है नोटिफिकेशन हिस्ट्री में, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हो किस किस का नोटिफिकेशन कितनी बजे आया था, कौन से ऐप्स का नोटिफिकेशन आया था। सिंपली यहाँ पर इनका कलर ब्लू हो रखा है। अगर आप इनका कलर अपना मनपसंदीदा कलर रखना चाहते हो तो, तो सेटिंग में आना है और आपको यहाँ पर देखने को मिलता है वॉलपेपर एंड स्टाइल, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर प्लेट मिलेगी, इसके ऊपर आपको कलर प्लेट को ऑन कर देना है और सिंपली यहाँ पर आप अपना मनपसंदीदा कलर चुन सकते हो और सिंपली इस तरीके से अप्लाई कर देना है। अप्लाई होने के बाद में आपको इस तरीके से एक दो सेकंड का वेट करना है और अब आप देखोगे कि यहाँ पर कलर चेंज हो चुका है। तो गाइज ये थे Samsung A33 5G के कमाल धमाल हिडन फीचर्स। कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताना और अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। और इसके अलावा अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो इस स्मार्टफोन को लेके तो कमेंट करके बता सकते हो, या फिर इसके अलावा कोई दूसरे स्मार्टफोन पर ऐसी सेम वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करना और वीडियो को शेयर करना ना भूले जिसके पास में भी इस सीरीज का स्मार्टफोन हो।